आइए दोस्तों देखते हैं, आज देखेंगे कक्षा बारह की पुस्तक है सर्जन। और अगर दोस्तों आपको वीडियो साफ नहीं दिखाई दे रहा तो देखिए ऊपर मोबाइल के कोने पे क्लिक कीजिए, उसमें आपको तीन डॉट डॉट के निशान दिखाई देंगे। तो उसमें आप वीडियो क्वालिटी एक सौ चौवालीस या 240 है तो उसको वीडियो क्वालिटी 480 कर लीजिए तो वीडियो एकदम साफ दिखाई देगा। और दोस्तों अगर आप चैनल पे नए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो देखिए वीडियो के नीचे R S R Hindi channel नाम लिखा है, उसके सामने लाल अक्षरों में सब्सक्राइब बटन है वो दबा दें और उसके सामने ही बेल आइकन आएगा वो दबा दें, ताकि वीडियो के नीचे इनबॉक्स है उसमें वीडियो जैसे ही डाली जाए तो वीडियो आपको सबसे पहले प्राप्त हो जाए। और दोस्तों आप फर्स्ट ग्रेड और सेकंड ग्रेड से संबंधित मेरे सारे वीडियो देखना चाहते हैं तो R S R Hindi channel पर क्लिक करें, उसमें प्लेलिस्ट दिखाई देगी तो उसमें सारे वीडियो देख सकते हैं। आइए देखते हैं, पाठ है ममता और विदा कहानी और इसके लेखक हैं जयशंकर प्रसाद। तो इसके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण notes तैयार किए गए हैं। तो देखिए notes से संबंधित पहला प्रश्न, ममता किस दुर्ग के प्रकोष्ठ में बैठी है, उसके मन और मस्तक में क्या है? तो ममता किस दुर्ग के प्रकोष्ठ में बैठी है, उसके मन और मस्तक में क्या है? तो रोहतास दुर्ग में, और मन में वेदना और मस्तक में आंधी है। मन में वेदना और मस्तक में आंधी। उनका यौवन किसके समान उठ रहा था? उनका यौवन किसके समान उठ रहा था? तो सोन के समान। वह रोहतास दुर्गपति के किस मंत्री की अकेली दुहिता थी? वह रोहतास दुर्गपति के किस मंत्री की अकेली दुहिता थी और वह विधवा थी? तो मंत्री चूड़ामणि, मंत्री चूड़ामणि की दुहिता थी। दुहिता मतलब बेटी होता है। उनके लिए कितने सेवक चांदी के थाल लिए खड़े थे? उनके लिए कितने सेवक चांदी के थाल लिए खड़े थे? तो दस सेवक खड़े थे। इस पतनोन्मुख प्राचीन सामंत वंश का अंत समीप है। इस पतनोन्मुख प्राचीन सामंत वंश का अंत समीप है। किसने किसके लिए कहे? तो और किससे कहे? तो मंत्री चूड़ामणि ने बेटी ममता को कहा कि इसका अंत समीप है। मंत्री चूड़ामणि ने बेटी ममता को कहा और रोहितास दुर्ग के लिए और रोहितास दुर्ग के राजा के लिए कहा। देखिए अगला प्रश्न, उस रोहतास दुर्ग पर कौन आक्रमण कर सकता था? उस रोहितास दुर्ग पर कौन आक्रमण कर सकता था? तो देखिए शेरशाह सूरी। शेरशाह उस दुर्ग पर आक्रमण करने की तैयारी कर रहा था। काशी के उत्तर धर्मचक्र विहार किसके खंडर हैं? काशी के उत्तर धर्मचक्र विहार विहार किसके खंडर हैं? तो मौर्य और गुप्त सम्राटों के, मौर्य और गुप्त सम्राटों के खंडर हैं। जहाँ पंचवर्षीय भिक्षु गौतम का उपदेश ग्रहण ग्रहण के लिए मिले थे, जहाँ पंचवर्गीय भिक्षु गौतम का उपदेश ग्रहण करने के लिए मिले थे, उसी स्तूप के भग्नावशेष की मलिन छाया में कौन झोंपड़ी में बैठी थी? तो ममता बैठी थी। तैमूर का वंशधर स्त्री को छल करेगा, यह किसके लिए है? तैमूर का वंश, तैमूर का वंशधर स्त्री से छल करेगा, यह किसके लिए आया है? तो हुमायूं के लिए आया, हुमायूं के लिए आया है। ममता कितने साल की होकर मरी थी? ममता कितने साल की होकर मरी थी? सत्तर वर्ष की। ममता को गांव की महिलाओं ने किससे पानी पिलाया? ममता को गांव की महिलाओं ने किससे पानी पिलाया? तो सीपी से। हुमायूं आश्रय लेने के बाद दोबारा ममता के पास कितने साल बाद आया? हुमायूं आश्रय लेने के बाद ममता के पास कितने साल बाद आया? तो सैंतालीस साल बाद आया। ममता ने विश्राम की असलियत अंतिम रूप से किसे बताई? ममता ने विश्राम की असलियत अंतिम समय में किसे बताई? तो खुद हुमायूं को, जो अश्वारोही के रूप में आया था। झोंपड़ी की जगह अष्टकोण मंदिर बना, झोंपड़ी की जगह अष्टकोण मंदिर बना और उसके शिलालेख में लिखा था, उसके शिलालेख में लिखा था दिन की लिखा था सातों देश के नरेश हुमायूं ने एक दिन, सातों देश के नरेश हुमायूं ने एक दिन यहाँ विश्राम किया था। उनके पुत्र अकबर की उनकी स्मृति में यह गगनचुंबी मंदिर बनाया गया। उनके पुत्र अकबर ने स्मृति में यह गगनचुंबी मंदिर बनाया। उसमें किसका नाम नहीं था? उसमें ममता का नाम नहीं था, जो शिलालेख लिखा था। देखिए अगला प्रश्न, चौमासा का युद्ध हुआ जो किस किस के बीच हुआ? तो चौसा का युद्ध किस किस के बीच हुआ था? तो मुगल और पठानों के बीच। मुगलों में हुमायूं और पठानों में शेरशाह था। पाठ में ममता किस प्रकार की स्त्री है? पाठ में ममता किस प्रकार की स्त्री है? तो अपने कर्तव्य पथ से मुँह न मोड़ने वाली और अतिथि सत्कार करने वाली, अतिथि सत्कार करने वाली और अपने कर्तव्य पथ से मुँह न मोड़ने वाली। ये थे बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन। और अगर आप किसी अन्य टॉपिक वीडियो चाहते हैं तो दोस्तों कमेंट करें। धन्यवाद।